गूर्ट मॉर्निंग फ्रेंट्स वल्कम टू मैं चैनलों की मौपत और आप देख रहे हैं प्रोकन एंजल लास पार्ट में हमने देखा था कि अवनी को डिस्टार्ज रहते उसके मॉम डाड उसे धेरा धून के लिए तरफ ले जाते हैं और वहां पर जब वो जा रही रहती तो उसे कहीं न कहीं ज़्यादा टेंशन नैना की रहती है क्योंकि वो नैना को नहीं बता पा रही रहती है जो अपने मॉम डैट से कहती है कि वो नैना को इनफॉर्म कर दे तब उसके मॉम डैट बोलते हैं कि नैना को कुछ भी नहीं बताना है हम किसी से कुछ कॉछ और नए सिरे से अपनी जिन्गी स्टार्ट करो माबाप कभी सोचना कभी गलत नहीं होता दूसी तरफ जो नैना रहती है जब वो जाती है हॉस्पिटल में तो उसे वहाँ पर अवनी का पता चलता है वो डिस्टरज हो गई है फिर वो अवनी के घर जाती है वहाँ जाकर जाती है अवनी फिर कहीं नएना बहुत जादा डिस्टरब हो जाती है तो वो पहले सबसे पहले जाती अनू के पास अब आगे अनू सुनना यार नैना घर पर भी नहीं है और हॉस्पिटल से भी वो डिस्टरज हो गई है कहां चली गई है वो तो अनू बोलते है यार इस इन्वेस्टिकेशन के लिए और उनको लगा हो कि सेफ साइट से बचने के लिए इन सब चीजों से कुछ के लिए तो मुझे भी ऐसी वाली फीलिंग आ रही है अनू हो सकता है वो कहीं आ गए लेकिन मुझे बताया ही नहीं है तो अनू कहती है तूने अवनी को फोन लगाय तो कहती है यार आउट ओफ नेटवर्क एरिया बता रहा था तो मुझे ऐसा लगा कि स्विच आफ तो नहीं होगा तो कह सकती हो सकता है स्विच आफ भी हो तो कहती है यार पर लग नहीं लगा तो अंकल और आंटी को फोन लगा तो अनू और नैना वहां बैट के अंकल आं और अग्दम से नैना के एक अंदे पर हाथ रखकर बोलती हैं। मुझे लग रहा है वो यह सिटी छोड़कर चले गए हैं। ऐसे दूर चले गए हैं। तो नैना एकदम से पानिक होके आपकी ऐसे-डूर चले गए हैं। अरे तुझे पता है ना कि मैं अवनी को नहीं छोड़ सकती हूँ, अवनी मुझे नहीं छोड़ सकती है, तू तो जानती है ना मिले अवनी कितनी important है, और अवनी ऐसे कैसे मुझे छोड़ सकती है, वो ऐसे कैसे जा सकती है यार, नहीं नहीं, ये बिल्कुल सही नहीं है, फोन जा रही है जा रही है तो अनु भी उसके साथ भाहर भागते वे जाती है नेना सुटी उठाती है अनु की अनु कोलते हैं रुक रुक मैं भी बैठ रही हूं और अनु भी उसके पीछे बैठ जाती है नैना इतनी स्पीड में गाड़ी चलाती है सबसे पहले वो अपनी के घर के पास जाती है वहाँ पर लोगों से पूछती है कि क्या हुआ तब ही वहाँ पर एक आंटी रहत और घर का पूरा सामान जो है वो पैक करके लेकर जा रहे थे मतलब घर खाली कर रहे थे ये लोग और बहुत सारा सामान पैक होकर चला गया है तो नना अकर बोलती है कि आंटी आपको पता है वो लोग पैक करके कहां गए थे तो वह कहती नहीं मुझे नहीं पता वो पैक कर तो अनु पुछती हैं, हाँ वो होंगी, ख्याती उस चीज से नहीं थी, यहां की कई और तो ने, यहां की कई नेबर हुड ने उन्हेना बहुत गंदे तरीके से उनकी बेटी के लिए टॉंट मारा, मैं समझ सकती उनकी बेटी के साथ जो हुआ, वो उनकी गलती नहीं थी, औ और किस तरीके से उसी छोटी सी बात का बतंगड बनाना और यह करना, यह तो काफी जादा कलत था, इस वज़े से वो डिस हार्टेड हो के शायद से चली गई है, अनु बोलती है, आंटी आपके पास कोई भी कॉन्टैक नमबर है जिसे हम पता कर सकें, तो कहती है कुछ भी के वहाँ पर जाती है, काफी ज़ादा बस स्टेड में ढूंडने लगते है कि कुछ तो उसे क्लूसfunded मिले, कुछ तो रिजर्वेशन हुए होंगे, कहीं नगा जाने के लिए होगा, वो रिजर्वेशन डिपाटमेंट में जाती है, वहाँ पर पूछती है कि कोई आज के ल अथॉर्टी भी नहीं है जिससे आप हमारे बारे में पता कर सकें वो बहुत ज़्यादा डिस्टरब हो जाती है उसे समझ में नहीं आ रहता है वो क्या करें फिर बहुत पाकलो की तरह बस टैंड ट्रेन में जब धूनते धूनते शाम के चार से पांच बच जाते वो धग जा तब ही अनु इसे उठाती है और बोलती है देख सुबह से तुने कुछ खाया नहीं है और तुने पानी तक भी नहीं पीया है तुझे ड्रेन आउट तो होना ही था ना ले कोकोनट वाटर है इसे पी ले थोड़ा बैटर फील होगा तो कहती है नहीं मुझे बैटर फील मैं उसके लिए इतनी पराई हो गई किया हा मैंने एक गलती करी मैंने मैं तब मैंने बिना सोचे समझे वो मीडिया पर उसे जस्टिस दिलाने के लिए कि सब चीज़े कर ली और मैं समझ सकती हूँ मेरी एक गलती की सजा वो इतनी बड़ी मुझे देगी क्या मुझ से तना पर कांदा की समझे जलता छीड़ी मैं अपनी सारी गलती सो दाल दोगीया मैं वह जैसा बोलेगी तो questa करेंगी तरह मुझे रखने के लिए टैयार हो पर आधू मुझे अभनी सब्हुआ दो कुछ कर दूप कराउटूर्श यहांपर जो अभनी रहती है प福間 ट्रैवल कर र मुझे बैठी रहती है उसकी आँखों में से हलके हलके आसु गिर रहे रहते हैं बहुत लाइट उसकी आँखों में से आसु गिर रहे रहते हैं जिससे उसके मौम और डाट की पता नहीं कर पाते हैं अपनी थोड़े ताइम तक शांत रहती है अपनी पस किसी भी हालत में नै अब नहीं बोलती है मौ मुझे एक लास्ट कॉल करना है अब जैसा बोलो के मैं वैसा करने के लिए तैयार हूँ पर प्लीज मुझे एक लास्ट कॉल करने दीचे तो कहती है नहीं मुझे पता है तुम नैना को इनफॉर्म करना चाहती हो नैना को बताना चाहती हो पर जिस तर पर अपनी सच बात तो ये है कि तुम दोनों मेरे लिए बहुत करीब बेटिया हूँ मैं तुम दोनों को अब खत्रे में नहीं डाल सकती हूँ वो जितना दूर तुम से रहेगी उसके लाइफ ही बेटर अच्छी रहेगी और जितना तुम इन सारे मैटरों से दूर रहोगी तो अपनी एक नई सीरे से जिन्गी स्टार्ट कर सकोगी मेरी बात को ध्यान से समझो और ऐसे करके उसकी मॉम से मॉबाइल लेकर चली जाती है अपनी की आँखों में बेहत बेहत तड़प रहती है उसे बस इतना रहता है कि एक बार वो बता दे क्योंकि कहीं न कहीं उसे इस बात कर डर रहता है कि जब भी नैना का दिल तूटता है या जब भी नैना थोड़ा सा डिस हार्टेड होती है जब भी उसे बुरा लगता है तो वो हमीशा से हमीशा से ड्रिंकिंग का सहरा लेती है और पिछली बार जो incident हुआ था उसका one of the reason ड्रिंकिंग भी थी और उसे दिमाग में यही चल रहा रहता कि कैसे समझाओं, क्या करूं कैसे contact करूं, कैसे कोई इसको handle करेगा, पर नहीं था, क्या मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ क्या महाँपत का नाम यही होता है जहां इंसान अपने बारे में भूल कर, सामने वाले के बारे में सोचें लग जाए हाँ, शायद यही होता है क्योंकि यहाँ पर नैना अपनी हालत, अपनी condition, अपना दर्द भूल कर, अपनी के लिए सोच रहे थी, वहाँ पर अपनी जो सबसे ज़ादा critical condition, trauma से गुसर रहे थी वो अपने बारे में छोड़कर, नैना के लिए सोच रहे थी, इनका जो रिष्टा था, वो जिस्मानी कम और रुहानी ज़ादा था जो एक दूसरे की सोल से का ही साधा तरीके से ज़ड़ा था वो दोनों एक दूसरे की हालत को तड़प को सब समझ रहे थे शायद इस तरीके का प्यार करना असान नहीं था तो जब अपनी कार में बैठ जाती है और वो दहरा दून पहुच जाते वहाँ पर एक दहरा दून में भी एक थोड़ा सा घर के आउटसाइड एरिया पर अंकल ने घर लिया था त्यूकि वो नहीं चाहते थे कि अवनी किसी के भी किसी के भी कॉंटक में आए या उसके बारे में ये सारी चीजे कोई सुने या फिर से वही सौ सवाल सौ जवाब कोशन्स आए ये सब देने पड़े इसलिए उन्होंने थोड़ा सा आउससाइड एरिया में लिया था आउससाइड एरिया में जाकर वहाँ पर अल्रेडी उसका सामान पहुच चुका था जैसी वो सामान पहुचता है वहाँ पर पूरे तरीके से अरेंज होने लग जाता है अपनी को बिठाया जाता है अपनी को बोलते हैं कि आप यहीं पर बैठो बाकी सारा काम उनके माम डैट और वहाँ के जो वरकर्स होते वो करेंगे अपनी बस बैठे बैठे सोच ही रही रहते है कि क्या करूँ और जब उसका ज़्यादा स्ट्रेस लेवल बढ़ जाता है तो उसकी तब्यत अपने आप खराब हो जाती है और वो भेश होकर गिर जाती है जैसी वो भेश होती है तो अवनी की जो मौम रहती है वो पैनिक हो जाती है और बोलती है कि सुनो सुनो सुनिये सुनिये अवनी के पापा जल्दी आई है अवनी भेश हो गई है तो वहां के डॉक्टर को जो रहते हैं वहां बुलाय जाता है तो कहते हैं इन्होंने सुबह से कुछ भी नहीं काया है, इनकी body drain out हो चुकी है, क्या इनको बहुत स्ट्रेस है, तो डॉक्टर को उसके पापा कहते हैं, थोड़ा बहुत स्ट्रेस है, तो कहते हैं, प्लीज, इनका stress level कुछ जादा high है, ऐसा कोई काम ना करिए, जिससे इनकी stress हो जाए, औ और अगर ऐसा रहा, तो किप जादा बिमार पड़ जाएंगी, और बहुत जादा हालत खराब हो जाएगी, तो आपसे सिर्फ एक ही request है मेरी, कि आप उसका ध्यान रखिए, तो अबनी जो रहती है, चुप चाप वहाँ चली जाती है, दूसी तरफ, मतलब चुप चाप उस आउंटी के पास जाती है, और आउंटी से बोलती है, आउंटी कुछ तो ऐसा clue होगा, जो मुझे अवनी तक पहुचाने में आपकी मदद करेगी, प्लीस आप मुझे बताओ, तो वो कहती है, ये जो लोडिंग और अनलोडिंग के जो लोग थे, वो रिहान कंपनी का था, म अनुहात पकरती है नैना का और उसे एक्टिव हमें बिठाती है, और ये लोग दो भागते हैं, ये लोग भागते हैं रिहान में, रिहान जो कंपनी रहती है, उसके पास जाकर पूरी बात करते हैं, और उनसे पूछते हैं, कि आप हमें बस ये बताइए, तब वहां के लो बहुत साधा कोशिश करती है, कि पता चले पता चले, पर कुछ हट तक कईसी भी आंगल में कुछ पता ही नहीं चल रहता है, वो पूरा दिन इधर उधर जाती है, बहुत कोशिश करती है, ऐसा लग रहा था कि नैना भीग मांग रही थी सबसे, कि प्लीस उसे अवनी से मिल के लिए कोई जरिया मिल जाए दूसी तरह अवनी जो नैना के न मिलने पर अंदर य-ंदर तड़प रही थी उसकी टेंशन के मारे उसकी हालत खराब और थी ये दोनों एक दूसरे से अलग हो कर भी एक दूसरे के बारे में ही सोचे जा रहे थी बहुत जादा हालत खराब हो तो आजकल अनू के घर पर ही रह रही थी पर नैना को अब यह रिलाइस होता है कि उसे अपने खुद के घर पर जाती है तो वहां पर जो नैना की मौम रहती है वो उसके साथ बहुत गंदा प्यार करती है वो से कहती है कि ये क्या है बते मीजे जब तुम घर छोड़के चली जाती हो अब तुम हमारे घर पर आ गई हो तुमारी so-called friend जिसके लिए तुम हमने अपने भाई को तक जूटा ठहरा दिया, जिसके लिए तुमने अपने भाई को बहुत कुछ सुनाया, वो लड़की कहां गई है, छोड़के चली गई है, तब ही नैना अंदर आके बोलती है, कि शायद आप भूल गई हो मॉम, कि ये मेरा भी घर है, म लड़की ने अपने भाई का साथ नहीं दिया, एक पराई लड़की का साथ दिया, वो भी उस लड़की का साथ दिया, जिसका कैरक्टर इतना खराब है, जिसके उपर चार-चार लड़कों ने उसके साथ किया है, उस लड़की का साथ दिया, घिनाती है, मुझे तुझे अ हद चुछ बोल रही है तो नैना का आउट-off control होता है वहां पर एक वास रहता है वह ंठाती है और अपने Bhusd और बोलती है माँ आपने मुझे जनम दिया है ऐसा ना करिये कुछ कि आज ही अपनी जननी पर मेरा हाथ उड़ जाए और अगर जननी पर हाथ उड़िया एक बच्चे का तो दिकार है उसका जनम होने पर कार है उसकी उसकी पेटी होने पर ऐसा कुछ काम ना करिए कि अपनी मा को मुझे मारना परे और ये जो पाप लगेगा ना मुझे मैं सब्सक्राइब नहीं हैंडल कर सकती है आपका बेटा दुनिया का सबसे नालायक बेटा है जो उस लड़की पर उठा रहा है आपको चार बार बोलाए मैंने आप शायद समझो ना समझो लेकिन ये जो दर्द मैं फील कर रही हूँ आपको तो धिकार है औरत होकर नहीं समझ सकती हो और इस इस नालायक का साथ दे रही हो ये नालायक इंसान जिसने अपनी बेहन को तक नहीं बचाया अरे दुम दबा के भागाता ये जैसे बिल्ली आती है न और चुवा एक दम से अपने बिल में घुज जाता है वो बेटा है आपका पिल आपका बेटा एक नंबर का चुवा है गीदर है गीदर और आपकी होने वाली बहु शेवनी थी जिसने आज आपकी इज़त को बचाया है वरना आज अवनी की जगा मैं होती ये ही चीज़ मैं हजार बार बोलूँगी क्योंकि ये सच है और इस इनसान को ना कोई अपनी लड़की नहीं देगा आप तड़प जाओगी और ये इनसान जो एक लड़की की इज़त नहीं कर सकता जिनकी भर तडपेगा एक लड़की के लिए, क्योंकि इसे एक लड़की की रू, आर्जू, आबरू का कोई भरोसा नहीं है, इसे कोई समझ नहीं आती है, ये हर टाइम तडपेगा लड़की के लिए, कोई माबाप अपनी बेटी इसे नहीं देगा, क्योंकि जो इनसान अपनी बेहन की रक्षा नहीं कर पाया, अपनी होने वाली अपनी फियांसे की रक्षा नहीं कर पाया, अपनी होने वाली बीबी की रक्षा नहीं कर पाया, उस इनसान को मर्द बोलने का, हकी नहीं है, और तुम दुनिया के सबसे बड़े नालाया की इनसा मैं यहाँ पर आई हूँ इसलिए नहीं कि मुझे तुम्हारे साथ एक छट पर रहकर जोच लड़ना है ठग गई हूँ मैं और रही बात ये बोलने की कि जिस लड़की के लिए मैंने स्टैंड दिया वो लड़की मुझे छोड़कर चली गई और जिस लड़की के लिए मैं अपनी फैमिली से लड़ी वो लड़की मुझे छोड़के चली गई उस लड़की ने जो चीज हैंडिल करी है न उसकी जगा कोई भी होता न वो यही करता जहां तुम जैसे लोग उसे तॉचर करोगे वो लड़की क्या करेगी ऐसी बैठी रहेगी कि आओ मुझे टॉचर करो आओ मुझे सौ चाकू मारो मैं बैठी हूँ सुनने के लिए उसके भी माबाप है अनात नहीं है वो उसके माबाप ने उसके बारे में सोच कर उसे कहीं और लेकर गए कि ताकि तुम जैसे दरिंदो तुम जैसे शैतानों तुम जैसे सुसाइटी के लोगों से बच सके वो और उसने मुझे छोड़ा नहीं है और ना मैंने उसे छोड़ा है पस वक्त और हालात खराब है ममा वरना मैं उसे छोड़ दू और वो मुझे छोड़ते यह पॉसिवल नहीं है दुनिया की पूरी ताखत मैं एक कर लूँगी लेकिन मैं अवनी को ढूंड कर रहूंगी और मैं यहाँ पर सिर्फ इसलिए नहीं आई हूँ मैं अपना सामान लेने आई हूँ क्योंकि आज आपको बता जी कि मैं आपका घर हमेशा के लिए छोड़ कर जा दी हूँ क्योंकि आप दिसर्फन करते हो मुझे यहाँ से जो नैना है अपने रूम पर जाती है पूरे बैक्स पैक करती है पूरी चीज़े निकालती है अपने केड़ेट कार्ड, ATM, स्टोर्स की सेविंग्स रहती है, सब कुछ रहता है सब कुछ लेती है और पूरी चीज़े पैक करके वो अपने घर से निकल जाती है, जैसी वो घर के बार कदम रखती है, अपने पूरे पैक करके तभी उसका भाई कहता है जिन्गी में मैं तुझे कभी यह अंदर नहीं आने दूँगा और मा यह कभी अवा हमारे घर में अंदर नहीं आ सकती, जिस लड़की के लिए इस अपने भाई से लड़ी है मैं इसे कभी अंदर नहीं आने दूँगा उसके मा भी कहती है लेकिन नहीं नहीं अब तुम कभी हमारे घर पे चौख़ट पे कदम नहीं रख सकती हो नैना टर्ण होती है और बोलती है मैं तो कभी चौख़ट पे कदम नहीं रखूंगी लेकिन एक वादा करती हूँ आप से कि इस चौकरट पे कभी भी कोई औरत अपनी कदम नहीं रखेगी, ये लड़का जो आपका बेटा है ना, हमेशा से कुवारा मरेगा, इसे कोई लड़की नहीं मिलेगी, ये शायद मेरे दिल से बद्दुआ बोल दो या कुछ भी बोल दो, पर जिसने एक अच्छी खासी नहीं मिलने वाली थी, बट इसने ना, बोलते ना, सोने की परक्त को तो सिर्फ जुआरी ही समझ सकता है, कोई एरा गेरा नहीं, ये तो जुआरी था ही नहीं, इसलिए इसके हाथ से सोना भी चला गया, और रही बात मॉम, जापी कभी सरवत नहीं है, और ऐसे कहके नैना अ अनु हमीशा से, नैना जो है अनु के घर पे हमीशा से आईए, वो दोने जिगरी यार हैं, तो नैना की जो मॉम डैड भले नैना को उतना प्यार न करे, पर अनु के मॉम डैड हमीशा से नैना को बहुत प्यार करते थे, इसलिए नैना वहाँ पर आती है, पर नैना एक ची पर तू मेरा जितना साथ दे लिए उतना काफी है तो अनु बोलती है कि सेंटी लाइन्स और ये सब मारना बंद कर अच्छा मैंने ना सोचके रखा है कुछ चीजें क्योंकि मुझे पता है तेरे में दिमाग कम है लेकिन मुझे में तो बहुत दिमाग है अनु कहती है इन सब चीजों में ना हमने रेलवे स्टेशन चले गए हम बस स्टेंड चले गए हम जितनी कैप सर्विसेस हो सकती थी सब कुछ पता कर लिए इवन हमने रिहान कंपनी में जाके मुवर्स, पाकेज़स और मुवर्स से भी जाके सब कुछ पता किया किसी ने हमारी मदद नहीं करी तो कहती है हाँ पर इन सब में हमने सही जगा जाके अपनी अनरजी नहीं लगाई है तो नाना कहती है मतलब मैं समझी नहीं हूँ तो कहती है अरे पागल तुझे रोहित याद है जैसे तू मेरी बेस फ्रेंड है तेरे बारे में सब कुछ सिर्फ मुझे पता होगा उसी तरीके से अपनी के बारे में सब कुछ पता तो रोहित को होगा हमने सही जगा जाकर पूछा ही नहीं है हमें रोहित को पकड़ना चाहिए तो नैना बोलती है तो तू इतनी देर से वेट क्या कर रही है चल जल्दी से तो कहती है अरे हाँ हाँ चल रहें तो चलते हैं फिर ये लोग फटाक से स्कूटी में बैठते हैं मतलब एक्टी वहाँ पे और फटा फट जाते हैं स्पीड में भागते हैं और जाकर रोहित को पकरते हैं रोहित के ओफिस जो रहता है रोहित के ओफिस पे जाते हैं और वहाँ जाकर पूछते हैं तो रोहित बोलता है सोरी मैं आपकी कुछ मदद नहीं कर सकता हूँ और मुझे नहीं पता है कि अवनी कहा गई है और नैना प्लीज तुम अवनी से दूर रहो अब अवनी अपनी नई लाइफ स्टार्ट करने गई है और मुझे ऐसा लगता है अगर तुम उसे सबसे अची दोस मानती है तो प्ली सब्सक्राइब करें तो उस पर इतना जाद के अहसान मत बता हमें हां और तेरे पीछे लोग घूम रहे क्या तो कहता है अरे तो कुंडों को मेरा भी तो पता चल गी है ना वो लोग तो मुझे भी पकड़ की कभी भी पीट देंगे मुझे अपने मुपे मास लगा लगा के गुमना पड़ता है साला मैं अपनी जिनगी अच्छे से नहीं जी पा रहा हूं तो अनु बोलते है कि धिकार है तुप जैसे इंसान पर तुम साले मर्द हो या ना मर्द हो सबके सब अपनी प्रोटेक्शन के बारे में सोचते हो आल टाइम एक वो इसका भाई वो दुनिय देने वाली भी अगर तुम्हारी माह एसान बताईगी ना तो तुम उनका कर्ज भी लुटा पाओंगे तुम जैसे लोगों से बात करना बिकार है तुने बोलती है रुष तुम्हें पता होने के बाद भी तुम मुझे नहीं बता रहे हैं लेकिन एक टाइम ऐसा लेकर रोहित बोलता है तुम कुछ नहीं कर सकती हो मैं कुछ भी नहीं बताने वाला और कुछ भी नहीं होगा यहां से दोनों भाहर निकल जाते हैं भाहर निकल के अनू नहना की तरफ देखती है और बोलती है गिर गिर आओगे अपर फाक कर आगी है क्या हाँ कुछ आइडिया भी है ये इतना घमंडी इंसान इतना बेकार इंसान तेरे पास आकर गिर गिर आएगा और तुझे आकर बोलेगा तू कौन से सपने में रह रही है तो कहती है इसका पापा भी आएगा तुझे यकीन नहीं है कि जब नैना ने ये बात बोली है तो इसका मतलब कुछ सोच समझ कर ही बोला होगा मैंने तो कहती है क्या सोचा जब हम उसके आफिस में बैठे थे तो तुने देखा कि वहाँ पर एक फोटो फ्रेम्स लगी थी जहां पर वो अपना चाओ चाओ के साथ बैठा था उसका डॉगी का नाम है चाओ चाओ उसे अपने से जादा ना उस कुटे की जादा उसके डॉगी की जान बहुत प्यार है हम उसकी डॉगी की जान दाओ पे लगाएंगे चल मैं क्या सकरती हूँ तू चल देख यहां से तो नैना एते वो स्कूटी उठाती है इसके जो रोहित का घर रहता है घर की बाजू में करती है धीरे धीरे यह लोग ना वहां का अबसर्फ करती है और चुपके से ना चाओ चाओ को किड्नैप कर लेते हैं चाओ चाओ अल्डेडी नैना को पहले से जानता था तो वो अराम से उसकी गोदी में आकर बैठ जाता है क्योंकि वो जो चाओ चाओ था वो तो के चली जाती है फिर थोड़े देर के बाद जो रोहत रहता है वो आता है और जैसी वो आता है और घर पे बोलता है चाओ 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 फिर वो बहुत डूनता है उसे चाओ चाओ नहीं मिलती है वो मेच से पूछता है चाओ चाओ कहा है वो इधर गूमता है उसे तुम्हें कैसे पता तुम क्या बोले जाड़ी हो तुमने चाओ चाओ को उठाया है तो कहती है ओ हान जी चाओ चाओ को तो उठाया है और चाओ चाओ को उठाने का रीजन भी है मेरे पास लेकिन मेरे ख्याल से तुम्हें चाओ चाओ से कौन सा प्यार है अगर तुम्हें अवनी कहां पर है, क्या कर रही है, मुझे बता दो, और मेरे ख्याल से तुम मुझे बता दोगे, क्योंकि कौन चाओ-चाओ की जिन्गी को रिक्स पे लेगा, और बाय चांस अगर चाओ-चाओ को कुछ हो गया, तो उसकी सिम्मेदार तुम होगे, अरे अनू अनू अराम से कर, चाओ-चाओ खेल रहा है न, अरे इसको दबा मत, अरे मत दबा, अच्छे तुम्हें यकीन नहीं हो रहा है न, रुको रुको मैं उसकी आवास सुनाती हूँ, तब चाओ-चाओ भौकता है बहुत जम-जम के, अच्छे रुको रुको एक काम करो यार, तुम वीडियो कॉल क्यों नहीं करते हूँ, दो मिट रुको, तो यहां से जो नैना है फोन कट करती है, उसे वीडियो कॉल करती है, वीडियो कॉल करके अराम से उसे चाओ-चाओ दिखाती है, जिसे जो अनू की गोदी में रहता ह और अनू के हाथ में एक knife रहती है, वो knife अराम साथ करते करते बोलती है, कि नहीं हुआ तो ये तो चला जाएगा, और इस तदीके से, जो रोहित रहता है, वो काफी जादा डर चुका रहता है, रोहित को समझ में नहीं हाँ रहता है, रोहित बोलता है, please, please मेरे चाव-चाव को कुछ मत करू please, I beg you I beg you, yeah please तो कहता है, चाव-चाव चाव चाहिए ना तो कहता है, हाँ मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ तो वही पर नैना कहती है मैं अवनी से बहुत प्यार करती हूँ जिस तरहिए से तुम्हें प्यार है अपनी इस चाओ-चाओ से मुझे प्यार है अपनी से तो अगर तुम इसे बचाना चाहते हो तो आजाओ तो अब फ्रेंट्स देखते हैं कि रोहे से कैसे निकल वाएगी मतलब अब तो आपको समझ में आई क्या होगा अब अब देखते हैं आखे क्या होता है अब सब कुछ जानेगे अगले कुछ एपिसोड में तब तब के लिए बाइबाइ टेक केर इस लाइक मास्टोडी लाइक शेयर साण सब्सक्राइब